अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ सूजी के गुलाब जामुन। बिल्कुल जिस तरीके से स्वीट शॉप पर गुलाब जामुन मिलते हैं, ये उसी तरीके के बनते हैं। बहुत ही इजी रेसिपी है, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, आपको पसंद आएगी। वीडियो को एंड तक देखना, ज़रा भी स्किप मत करना। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें एक कप सेट कर लेना है, जिससे हम सारा मेजरमेंट करेंगे। तो यहाँ मैंने इस तरीके का एक कप ले लिया है। अब हमें सबसे पहले बनाना है गुलाब जामुन के लिए बॉल्स। तो यहाँ मैंने एक बर्तन ले लिया है, इसमें मैं डालूँगी घी और घी हमें यहाँ डालना है दो छोटे चम्मच। घी डालने के बाद हमें यहाँ पे घी को कर लेना है मेल्ट और घी जब मेल्ट हो जाएगी तो इसमें हमें डालना है दूध। तो जो कप हमने सेट किया था उससे हम यहाँ दो कप दूध डालेंगे। तो ये एक कप मैं दूध डाल रही हूँ। अब इसमें मैं डालूँगी दूसरा कप दूध। तो यहाँ ये तकरीबन मैंने आधा लीटर दूध लिया है। अब दूध डालने के बाद हमें यहाँ ऐड करना है इलायची पाउडर। तो यहाँ मैंने क्या किया, चार इलायची ली, उसे क्रश कर लिया है, उसके ऊपर के कवर को मैंने निकाल दिया है। बस इलायची डालने के बाद इलायची को हमें कर लेना है मिक्स और दूध को हमें कर लेना है बॉईल। तो हाई फ्लेम पर ये सारा प्रोसेस हम करेंगे। तो देखिए यहाँ पे दूध बॉईल हो चुका है। दूध बॉईल होने के बाद हमें दो से तीन मिनट के लिए और यहाँ पे दूध को पका लेना है। अब जो ये साइड साइड में क्रीम्स वगैरह रह जाती है, इसे हमें इसमें मिक्स कर लेना है। अब इसके बाद हमें इसमें ऐड करना है सूजी। तो यहाँ मैंने दो कप दूध लिया है तो एक कप मैं इसमें सूजी डालूँगी और यहाँ मैंने सूजी को एकदम बारीक पीस लिया है और अब इसे हम इसमें डाल देंगे। तो हमें क्या करना है कि एक हाथ से हमें सूजी डालती रहनी है और दूसरे हाथ से हमें चलाते रहना है ताकि लम्स ना बने। तो हम इसे लगातार चलाते हुए यहाँ पे सूजी को तैयार कर लेंगे। सूजी जो है बहुत जल्दी दूध को एब्जॉर्ब कर लेती है, जिसकी वजह से यहाँ पे हमारी जो सूजी है वो बहुत जल्दी रेडी हो जाएगी और यहाँ पे एकदम हमें थिक फॉर्म में यहाँ पे सूजी को रेडी करना है। तो देखिए यहाँ पे हमने सूजी को तैयार कर लिया है, सूजी रेडी है हमारी। अब हमें इसे निकाल लेना है एक प्लेट में। तो देखिए यहाँ हमने सूजी को प्लेट में निकाल लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे घी। तो एक चम्मच हम इसमें डालेंगे घी और घी डालने के बाद इसे मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ हमें सूजी को अच्छी तरीके से मिक्स करना है, इसमें ज़रा भी लम्स नहीं रहना चाहिए। अगर ज़रा भी लम्स रहेंगे तो जो हमारे गुलाब जामुन के बॉल्स है वो फ्राई करते हुए फट सकते हैं। तो बेसिकली हमें क्या करना है, यहाँ पे अच्छी तरीके से सूजी को गूंद लेना है, बिल्कुल जिस तरीके से हम आटा गूंदते हैं और इसका हमें सॉफ्ट डो तैयार कर लेना है।
तो देखिए यहाँ हमारी सॉफ्ट सी सूजी यहाँ पे हमने गूंद ली है। अब हमें हाथों पे लगाना है घी और इसके हम तैयार करेंगे बॉल्स। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको छोटे बॉल्स बनाने हैं या बड़े, आप अपने हिसाब से बना लीजिए। और यहाँ पे हमें जो बॉल्स है एकदम सॉफ्ट और स्मूथ बनाने हैं। अगर ज़रा भी आपको लगता है कि क्रैक्स वगैरह है तो आप इसे दोबारा बनाइए। बिल्कुल क्रैक्स वाले बॉल्स हमें यहाँ पे नहीं बनाने हैं, वरना जब हम यहाँ पे बॉल्स को फ्राई करने जाएंगे तो वो फट सकते हैं। तो देखिए यहाँ हमारे सारे सूजी के बॉल्स बनकर रेडी है और मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए ये कितने स्मूथ बॉल्स बने हैं। बिल्कुल इसी तरीके से हमें सूजी के बॉल्स तैयार करने हैं। अब इसे साइड में रख कर हम चाशनी तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मैं एक बर्तन में डालूँगी दो cup शक्कर और शक्कर डालने के बाद इसमें हमें डालना है दो cup पानी, यानी जितनी हम शक्कर ले रहे हैं उतना ही हमें यहाँ पे पानी लेना है। तो ये दो cup मैंने पानी डाल दिया है। अब हमें यहाँ पे शक्कर को हाई फ्लेम पर डिज़ोल्व कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे हमारी जो शक्कर है वो डिज़ोल्व हो चुकी है। अब इसमें हमें डालना है इलायची पाउडर और इलायची पाउडर डालने के बाद अब इसे हम छः से सात मिनट के लिए यहाँ पे हाई फ्लेम पर और बॉईल कर लेंगे। इसमें मैं थोड़ा सा zafran डाल रही हूँ, आप ज़्यादा मत डालना क्योंकि zafran गर्म होता है। तो यहाँ पे देखिए शक्कर डिज़ोल्व होने के बाद हमने छः सात मिनट तक इसे और बॉईल कर लिया और फ्लेम को ऑफ़ कर लिया है। तो हमारी चाशनी रेडी है। तो ये जो हमने बॉल्स रेडी किए थे, तो यहाँ पे जितनी मैंने आपको क्वांटिटी बताई है उससे बीस बीस बॉल्स यहाँ पे रेडी हो जाते हैं। तो इसे हम कर लेंगे फ्राई। तो तेल गर्म हो चुका है, इसमें हम एक एक करके बॉल्स डालेंगे और बॉल्स को हमें मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेना है। इसे लो फ्लेम पर फ्राई करने की गलती बिल्कुल भी मत करना, ना हमारे गुलाब जामुन फट सकते हैं। तो इसे लो फ्लेम पर बिल्कुल भी फ्राई नहीं करना है और इसे टच बिल्कुल नहीं करना है। जैसे ही आपको लगे कि एक साइड हल्की सी ब्राउन हो चुकी है, बस उसे पलट कर आप दूसरी साइड को भी ब्राउन कर लीजिए। तो जिस तरीके से गुलाब जामुन का कलर होता है वैसे ही हमें यहाँ पे इसे फ्राई कर लेना है और इसे फ्राई करके हम निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ हमने फ्राई कर लिया है और ये एकदम परफेक्ट, देखिए यहाँ हमारे बॉल्स रेडी है। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से एकदम बेस्ट यहाँ पे हमारे बॉल्स रेडी है और ये बिल्कुल भी फटते नहीं हैं। तो अब इसे हम चाशनी में डाल लेंगे। तो यहाँ पे हमारी चाशनी हल्की सी गर्म है, ज़्यादा गर्म चाशनी में नहीं डालना है। हल्की गर्म चाशनी में हम एक एक करके बॉल्स को डालेंगे और बॉल्स को डालने के बाद हमें बस डेढ़ से दो घंटे के लिए इसे कवर करके रख देना है। डेढ़ से दो घंटे में ही आप देखेंगे कि हमारे जो बॉल्स है वो अच्छी तरीके से चाशनी को एब्जॉर्ब कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारे दो घंटे हो चुके हैं और एकदम यहाँ पे हमारे गुलाब जामुन रेडी है। यहाँ पे चाशनी अंदर तक एब्जॉर्ब कर लिया है इसने। अब मैं आपको कट करके दिखाती हूँ।
तो देखिए अंदर से कितने वाइट बने हैं और एकदम परफेक्ट गुलाब जामुन रेडी है। हमारे जिस तरीके से हम स्वीट शॉप से लेते हैं, बिल्कुल वैसा ही टेस्ट भी होता है इसका। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। और जिस तरीके से मैंने बताया है तो पूरा स्टेप बाय स्टेप वैसे ही फॉलो करना, बहुत ही परफेक्ट गुलाब जामुन बनेंगे आपके। मैं ऐसी ही टेस्टी और इजी रेसिपीज़ लेकर आती रहती हूँ तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरी सारी वीडियोस आप लोगों तक पहुँच सके। और प्लीज़ जितना हो सके मेरी वीडियोस को सबसे शेयर करिए, मुझे सपोर्ट करिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।